नमस्कार, जय हिंद। Gwalior Diary का खास कार्यक्रम शख्सियत में मैं उषा राजावत आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ, स्वागत करती हूँ। मित्रों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, ईश्वर द्वारा बनाए हुए कुछ नियम मानव जीवन को व्यवस्थित करने के लिए निर्धारित किए गए हैं, जैसे सूर्य का उगना, अस्त होना, मौसमों में परिवर्तन होना और शैशवा से प्रौढ़ अवस्था की ओर बढ़ना। दोस्तों, ठीक उसी प्रकार मानव जीवन को चलाने के लिए सरकार द्वारा बनाए हुए नियमों का संचालन करना और कराने के लिए विभागों की रचना हुई। उन्हीं विभागों में से है पुलिस विभाग, जो हम सबको पूर्ण रूप से सुरक्षा प्रदान करती है, जिसमें कई स्तर के कर्मचारी नियुक्त किए जाते हैं और उनका अनुपालन करना होता है। तो दोस्तों, बड़े हर्ष की बात है क्योंकि आज हमारे बीच इंडियन पुलिस सर्विस के श्रीमान ASHIT YADAV जी मौजूद हैं, जिन्होंने बड़ा ही संघर्ष किया और बड़ी ही निडरता और सहजता और जज्बे के साथ अपने मुकाम को हासिल किया। तो आइए मुलाकात करते हैं ऐसी ही शख्सियत से। श्रीमान डॉक्टर जी, अ, आशित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Gwalior Diary में।
नमस्कार।
अ,
जी, जैसे मैं बताना चाहूँगा कि मैं मेरठ का रहने वाला हूँ और जो हमारी जो इनिशियल एजुकेशन था वो सेंट मैरीज़ में रहा है, वो मेरठ से।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
तो लोअर केजी से लेकर ट्वेल्थ तक मैं उसमें ही पढ़ा और शुरू से ही एक मैं ये कहूँगा कि ब्रिलियंट तो नहीं, पर हाँ एक अच्छा छात्र था।
हम्म, हम्म, हम्म,
क्लास में हमेशा टॉप फाइव में रहता था, फिर टॉप थ्री में आ जाता था।
हम्म, हम्म,
एक ऐसा बच्चा जो खेल के प्रति ज़्यादा वो रहता था, तो जो फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म होते थे उसमें रिजल्ट अच्छा नहीं रहता था, पर जैसे ही फाइनल एग्ज़ाम आता था तो फिर टॉप टू में आता था मैं।
हम्म, हम्म,
तो उस तरह का था और खेल के प्रति भी मैं काफ़ी इंटरेस्टेड रहा।
हम्म, बिल्कुल। जैसे कि आपने बचा, बताया है कि आपका बचपन बहुत अच्छा रहा है और आप स्पोर्ट्स में बहुत इंटरेस्ट रखते थे, लेकिन कौन सा जो खेल है सबको, अ, सबसे ज़्यादा आपको मतलब अच्छा लगता था?
देखिए, जो स्पोर्ट्समैन होता है वो सभी खेलों को बराबर खेलता है।
हम्म, हम्म।
अब उसमें जैसे स्कूल में जैसे मैं एथलीट था, तो जो मेरे इवेंट्स थे hundred metres, hundred ten metres hurdles, four hundred metres, long jump, triple jump, इनमें तो मैं अपने स्कूल को डिस्ट्रिक्ट पे भी रिप्रेजेंट किया।
हम्म। हम्म, हम्म।
और उसके बाद जैसे इंडिया में सभी लोगों का एक पैशन होता है क्रिकेट, क्रिकेट और फुटबॉल भी मैं काफ़ी ठीक ठाक खेल लेता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
हॉकी ये ज़्यादा हमारे यहाँ पे गेम नहीं चलता था उस समय मेरठ में।
हम्म, हम्म।
तो उसके बाद टेनिस को अब मैंने डेवलप किया, लॉन टेनिस और टेबल टेनिस दोनों को।
हम्म। अ, जैसे कि आपने, अ, इंटर करने के बाद में आपने आपका सिलेक्शन एमबीबीएस के लिए हो गया और आप चिकित्सा शिक्षा में एमडी हैं, क्या यही आपका प्रॉपर लक्ष्य था?
देखिए, लक्ष्य में ये था कि ट्वेल्थ पास करके जैसे मैथ्स मेरा ऐसा था कि गलती हो जाती थी मुझसे कभी-कभी, अच्छा था तो मुझे इंजीनियरिंग की तरफ नहीं जाना था, तो इसलिए ट्वेल्थ बायो से किया, तो मेडिकल के अलावा ऑप्शन नहीं था कोई।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब ट्वेल्थ में एक समय, उस समय शुरू में था कि ऐसे सभी लोगों का होता है I S I P S बनना, तो उस समय ट्वेल्थ के बाद मैं सेंट स्टीफेंस में दिल्ली एडमिशन लेने गया, तो कट ऑफ जो परसेंटेज था वो 90 था उस समय मेरे पास।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
पर उस समय दिक्कत क्या आई, क्या कहते हैं, उसी बार मेरा एम बी बी एस में सिलेक्शन हो गया था फर्स्ट अटैम्प्ट में, तो फिर डॉक्टर हो गया, तो फिर लोगों ने ये सजेस्ट किया कि सिंपल ग्रेजुएशन से अच्छा एम बी बी एस करना होगा, तो इस तरीके से मैं मेडिकल फील्ड की तरफ डायरेक्ट हुआ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। अ, जैसे कि हम आपके बचपन की बात कर रहे हैं और हम पीछे जाते हैं, तो आपका सबसे मतलब जो सब्जेक्ट रहा, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट क्या रहा है?
देखिए, साइंस बैकग्राउंड का होते हुए मुझे इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी शुरू से अच्छा लगता था, क्योंकि वहाँ पे जैसे आईसीएसई बोर्ड में नाइन टेंथ में इकोनॉमिक्स एक ऑप्शन रहता है, तो उस समय मेरा 97 आया था, उस समय का ऑल इंडिया हाईएस्ट था वो, जबकि मैं साइंस बैकग्राउंड का था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और ज्योग्राफी मेरा बेसिकली मुझे अच्छा लगता था, हिस्ट्री ज्योग्राफी, तो साइंस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं था, पर उसके बाद मुझे डॉक्टरी मेडिकल फील्ड में जाना पड़ा।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल। अ, दोस्तों कहते हैं जीवन के संघर्ष में टूटा भी हूँ बिखरा भी हूँ, ए जिंदगी तेरी ठोकरों से मैं निखरा भी हूँ। तो आप मेडिकल लाइन से यूपीएससी की तरफ बढ़े, क्या जुनून था इसके पीछे कि आपको यूपीएससी की ही तैयारी करनी है?
देखिए, उसमें जब मैंने एमबीबीएस कर रहा था उस समय, तो हमारे एक रिलेटिव लगते हैं, वो यूपी में आईपीएस हैं, नवनीत सर, नवनीत सेकेरा सर, तो वो शादी में आए थे, पूछा कि क्या कर रहे हो, तो मैंने बोला कि भैया मैं तो एमबीबीएस कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
तो बोले कि देखो कि हम लोग तो जीजा जी और वो थे, तो बोले कि देख हम लोग तो गांव से पढ़ के फिर रुड़की में जाके, तो वो भी आईपीएस हैं अभी, तो बने।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो उस समय एक लगा कि क्या कहते हैं कि इनिशियल वो शुरुआत हुई कि इस तरफ भी देख सकते हैं, क्योंकि एमबीबीएस में एक बार आने के बाद लग रहा था कि अब डॉक्टर ही करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
पर दिक्कत क्या है कि इंडिया में कि अगर सिंपल एमबीबीएस करके यूपीएससी एक अनप्रेडिक्टेबल एग्जाम है, आप में बहुत सारी बार क्या होता है अच्छे अच्छे लोग उसमें नहीं निकल पाते, जो काबिल होते हैं, जो डिज़र्व करते हैं, क्योंकि उसमें अनसर्टेनिटी है।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए उस समय लगा कि एक एमडी भी कर लें, तो एमडी के बाद क्या फ्यूचर सिक्योर हो जाता है, तो सिक्योर किया, उसके बाद फिर यूपीएससी में लगे।
हम्म, हम्म। अच्छा, जैसे कि आप यूपीएससी लाइन में आ ही गए और इसके पीछे मतलब आपने किन-किन चुनौतियों का सामना किया और किस प्रकार आपने तैयारी की?
देखिए, चुनौती तो अगर ऐसा जैसे कुछ लोगों को मैं ये बताना चाहूँ कि मुझे बड़ी कठिनाई हुई, मेरा जो टाइम था बहुत स्मूथ निकला, कोई ऐसी कठिनाई परेशानी नहीं थी।
हम्म, हम्म। हम्म।
मेरी मैरिज हो चुकी थी और उसके बाद तैयारी करना एक चैलेंज था बस, कि वाइफ मेरी मथुरा में थी, बेटा भी हो गया था उस समय, तो बहुत सारी बार लोग उस चीज़ को कोप नहीं कर पाते, पर हमारे पेरेंट्स ने भी और वाइफ के पेरेंट्स ने पूरा सपोर्ट किया और बिना टेंशन के हमने तैयारी करी और उस वजह से सिलेक्शन भी हो गया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। सबसे ज़्यादा सहयोग इस, इस लाइन में सबसे ज़्यादा सहयोग किसका रहा?
और क्यों?
देखिए, जो इनिशियल वो करने को करेंगे कि जो जिसने बढ़ाया वो तो मैं अपने ब्रदर इन लॉ जीजा जी का नाम लूँगा, पर लेकिन तैयारी के समय पे जो मेरी वाइफ है उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया।
हम्म हम्म। हम्म।
तो कभी भी कोई भी ऐसी चीज़ हुई, बल्कि मैं बताऊंगा कि जिस दिन मेरे बेटे का बर्थ हुआ तो मुझे पता नहीं था कि आज डिलीवरी होनी है, तो क्योंकि मेरा यूपीएससी का इंटरव्यू था, तो कई सारी ऐसी चीज़ें थी।
हम्म हम्म।
तो इनको ये नहीं कहेंगे कि परेशानी थी, बस घर के सभी लोगों ने ख्याल रखा कि पढ़ाई में कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो।
हम्म हम्म, बिल्कुल, बहुत ही अच्छा जवाब दिया आपने। आशित जी, सबसे पहले अभी तक के सफ़र में हम जानना चाहेंगे कि कभी भी आपके हाथ असफलता लगी और उससे आपने क्या सीखा और आगे बढ़े?
देखिए, असफलता इतनी एक लंबी जॉब होती है, एक लंबा करियर होता है, तो असफलता तो मिलती रहती है। असफलता का जैसे एमबीबीएस हो गया था, एमबीबीएस में भी हम लोगों के मेरे चार गोल्ड मेडल थे, पर एमडी में जो रैंक आई मेरी तो मुझे लग रहा था कि और अच्छी आनी चाहिए थी।
हम्म हम्म। हम्म
अब उस समय एमडी में हो गया, ये अच्छी चीज़ है, मेडिसिन मिल गया, पर सोच जो थी उससे कम आई, तो अब उसको असफलता भी मान सकते हैं और ये भी मान सकते हैं कि कम सफल हुए।
हम्म। हम्म
जॉब में आए, जॉब में भी काफ़ी ठीक ठाक टेन्योर रहा। कभी कभी ये पुलिस की जॉब ऐसी है कि बहुत सारी चीज़ें आपके हाथ में नहीं होती हैं, परिस्थितियाँ आपके बाहर चली जाती हैं।
हम्म
तो एक दो बार ऐसा हुआ, पर वो सभी के साथ होता है।
हम्म
मैं जैसे बालाघाट एसपी था, तब कोई घटना घटी थी जिसमें मेरा कोई मतलब नहीं था, पर उसमें ऊपर से लेके नीचे तक सभी प्रशासनिक अधिकारियों के पे को हटाया गया था वहाँ से।
हम्म हम्म
तो ये सब चलता रहता है, लेकिन उसके बाद भी अपना काम करते रहे और फिर मुरैना जैसे चैलेंजिंग डिस्ट्रिक्ट में भी रहे, सोलह महीने रहे, और फिर उसके बाद से कोई ऐसी समस्या नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल, बहुत ही इसके पश्चात हम बात करेंगे आपकी कार्य प्रणाली को लेके। और दर्शकों, जीवन के सफ़र में जो आगे बढ़ता जाता है असल में वही मुकद्दर का सिकंदर कहलाता है, क्योंकि संघर्ष जितना बड़ा होता है सफलता भी उतनी ही बड़ी होती है। तो आशीष जी, इसके पश्चात हम आपकी कार्य प्रणाली को लेके बात करेंगे और मैं जानना चाहूँगी कि ये फील्ड में आपको कितना आप समय देते हैं और किस तरह से क्राइम को कंट्रोल करते हैं।
देखिए, पुलिस की जो कार्यप्रणाली है उसमें आदमी का एक बेसिक ऑब्जेक्टिव बन जाता है। जैसे मैं अपने बारे में बताऊं कि मेरी सोच है कि जो कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति है उसकी पहले सुननी चाहिए।
हम्म हम्म।
उसका उदाहरण ऐसे दे सकते हैं, जब मैं छोटा भी था कि अगर ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे का मैच चल रहा है तो मैं हमेशा सोचता था कमज़ोर टीम है वो जीते, जिम्बाब्वे जीते।
हम्म
तो यही सोच मेरी अब रहती है।
हम्म हम्म
तो उसमें जैसे बहुत सारी बार देखा होगा कि जो जितना पावरफुल आदमी है उसके लिए कोई ना कोई आपके पास मैसेज आ जाएगा, फ़ोन आ जाएगा, पर जनरली क्या होता है जो सबसे कमज़ोर आदमी है उसको कोई नहीं सुनता।
हम्म हम्म हम्म
तो पुलिस में हमारा ध्यान रहता है कि स्टाफ में भी और जनरल जनता में जो कमज़ोर व्यक्ति है उस पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और बाकी क्राइम पे यह है कि हल्का सा ये मान के चलते हैं कि पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं जो सोसाइटी के लिए ठीक नहीं है, तो उन पे जितनी सख्त से सख्त कार्रवाई होती है उसको किया है।
हम्म बिल्कुल, आप अपने कार्य को कितना समय देते हैं?
देखिए, डिपेंड करता है। जैसे मुरैना जो ज़िला है वहाँ पे एक बार साढ़े सात बजे हम उठ जाते थे तो उसके बाद तो रात को डिनर भी साढ़े बारह बजे ही होता था।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ ना कुछ व्यवस्था बनी रहती है। कुछ ज़िले ऐसे होते हैं जहाँ पे आपको कम जगह से भी काम, कम समय दे के भी काम चल जाता है कि आप जैसे अभी मैं बटालियन में हूँ तो उस समय तो ग्यारह से पाँच में भी छः में भी काम हो जाता है।
हम्म हम्म।
पर जैसे ज़िलों जो बड़े डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं वहाँ पे तो आपको ये नहीं कह सकते कि चौबीस घंटे सात दिन काम करना पड़ता है, पर हाँ बारह बजे से पहले आप नहीं सोच सकते कि आप आप आराम करें।
बिल्कुल। अ, इसके पश्चात मैं एक सवाल और करूँगी जो मेरे जहन में आ रहा है कि जनरली एक क्वेश्चन है और एक आपकी नज़र में एक खाकी वर्दी जो अ, समस सामाजिक जो समस्या है उससे क्या तालमेल है, क्या रिश्ता है आपकी नज़र में?
देखिए, खाकी वर्दी, खाकी जो वर्दी है उससे लोगों को अपेक्षाएँ बहुत हैं और वर्दी के साथ साथ हमारे पास की एक पावर तो है जो सबको दिखती है, पर उसके साथ चैलेंजेस उससे भी ज़्यादा हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
प्रशासन जो है, जो एडमिनिस्ट्रेशन जिसको कहते हैं, उसके पास हर चीज़ होती है देने के लिए।
हम्म
किसी ने बोला कि कलेक्टर साहब पानी नहीं आ रहा, चलो हैंडपम्प दे दिया।
हम्म
किसी ने बोला कि सड़क नहीं बन रही, पीडब्ल्यूडी वाले को सड़क बनवा दिया।
हम्म।
पुलिस एक ऐसी चीज़ है, उसका काम ही रोक टोक है, जो उसका बेसिक मैकेनिज्म है।
हम्म।
जो गलत कर रहा है उसको रोकना, या जो भी चीज़ थोड़ा सा लॉ से डिविएंट कर रहा है, उसमें क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आती रोक टोक, और उसमें एक पुलिस के प्रति एक नकारात्मक रवैया बन जाता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
पर आजकल नए जो अधिकारी हैं, काफ़ी उसमें जनसंवाद ही बढ़ा है, तो वो समस्या पहले से कम हो रही है। जब एक बार हम सीधा जनता से संवाद रखते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे अधीनस्थ तक पता होती है, हमें नहीं होती, तो उस चक्कर में पुलिस की कभी कभी एक नेगेटिव इमेज होती है।
हम्म।
तो इसलिए कह रहे हैं कि आजकल जो नए अधिकारी हैं, परसेप्शन मैनेजमेंट एक बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म।
मैं अभी बोलूँगा कि हमारी जो पुलिस है, 85 परसेंट बहुत अच्छी पुलिस है, पाँच दस परसेंट लोग हर विभाग में ही थोड़े से नकारात्मक होते हैं, चाहे किसी भी रैंक पे हो, वो ही हमारे पुलिस विभाग में भी हैं, तो उनको जो भी तरीका होता है उससे कंट्रोल किया जाता है।
हम्म। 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 तो आशीष जी, जैसे हम बात कर रहे थे आपकी कार्य प्रणाली को लेके, तो इसके पश्चात जैसे आपके पास एक प्रशासन की जवाबदारी है और कितना समय आप अपने घर परिवार को देते हैं?
देखिए, इसमें मैं बताना चाह रहा था आपको कि जो समय देना है जो पुलिस विभाग में, वो डिपेंड करता है कि आप अभी किस पद पे हो।
हम्म हम्म
जब आदमी फील्ड में होता है, जैसे अब शुरू में ट्रेनिंग टाइम में हम थे, उसके बाद सीएसपी रहे, एडिशनल एसपी है, तो ये फील्ड पोस्टिंग है, या एसपी ज़िले के एसपी है तो काफ़ी कम समय दे पाते हैं।
हम्म
और एक बार अगर हम सुबह सात साढ़े सात उठते हैं तो उसके बाद तक बारह बजे तक रात को व्यस्त रहते ही हैं।
हम्म
अगर हम ज़रूरी नहीं कि ऑफिस में बैठे हैं, लेकिन फ़ोन हर समय ऑक्यूपाइड रहते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोगों को फ़ोन पे भी उसको टैकल करना पड़ता है।
हम्म
ये भी एक जो आजकल अधिकारी हैं, कोई भी जैसे पहले होता होगा, फ़ोन भी अब आ गए मोबाइल, तो स्विच ऑफ भी नहीं कर सकते, साइलेंट भी नहीं कर सकते। तो रात में आप मान के चलिए कि जो ठीक ठाक बड़े जिलों में, तो रात को आपको बारह साढ़े बारह बजे तक कोई ना कोई फ़ोन करता ही रहेगा। तो उस समय जो बीच में जैसे एक बार ऑफिस आने के बाद जो परिवार होता है, उस समय उनसे बात हो जाती है, उनके साथ बैठ के वाइफ के साथ चाय पी लेते हैं, बच्चे से उसका हालचाल पूछ लेते हैं।
पर इसके अलावा बहुत ज़्यादा समय नहीं रहता।
हुँ।
हम चाहते तो हैं कि जैसे बच्चा है तो उसको जैसे हमारे पेरेंट्स ने हम पे ध्यान दिया, कम से कम एक घंटा मुझे याद है कि मेरे पेरेंट्स लेके बैठते थे मुझे रोज़ दो घंटे पढ़ाने के लिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मैं अभी तक वो समय नहीं दे पाया हूँ अपने पेरेंट्स को, अपने बच्चों को।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो मुझे लगता है कि इसी तरीके से हम अपने पेरेंटिंग रोल में इतना नहीं कर पा रहे, पर जॉब ऐसा चुना है और वाइफ का सपोर्ट है, वाइफ पूरा देती है, बच्चे को टाइम देती है पूरा, तो कंपनसेट हो जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल, बहुत ही अच्छा जवाब दिया। लेकिन इसके पश्चात मैं आपसे जानूँगी कि आप जैसे अभी आप अपने कार्यप्रणाली को लेके बात कर रहे हैं, फैमिली की जवाबदारी को लेके बात कर रहे हैं, तो लेकिन अ, कभी-कभी ऐसा भी आ जाता है, ऐसा मोड़ आ जाता है कि हमें घर भी देखना है और कुछ इंसिडेंट हो गया है और हमें काम भी है, तो उस टाइम आप कैसे मैनेज करते हैं?
देखिए, इसमें ऐसा कोई, क्योंकि जॉब ही ऐसा है तो उसमें आदमी की जो ट्रेनिंग जो होती है हम लोगों की, जैसे एनपीए में ट्रेनिंग होती है, तो ट्रेनिंग में इस चीज़ को पूरा एक तरीके से आदमी के दिमाग में फाइन ट्यूनिंग हो जाती है कि फाइन ट्यूनिंग हो जाती है कि उसको लेके आपको मतलब फैमिली लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को आपको मिक्स नहीं कर सकते।
हुँ, हुँ। हुँ।
वो आपको प्रोफेशनल लाइफ आपको हमेशा सेपरेट रखनी पड़ेगी और उससे जो है क्या कहते हैं, कोई ऐसी समस्या आती है कि जब कभी आपकी प्रोफेशनल लाइफ और फैमिली लाइफ में मिसमैच हो रहा है तो प्रेफरेंस हमेशा प्रोफेशनल लाइफ को देनी पड़ती है।
हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया। अ, इसके पश्चात मैं आपसे जानूँगी कि अ, जैसे आपके जीवन में कभी ऐसी कोई घटना घटी है जिससे आपने सीख ली हो, प्रेरणा ली हो और आप अपने पिता से या माँ से कुछ सीखा हो आपने?
देखिए, जो सीख तो जो माँ बाप होते हैं वो तो बचपन से टीचर्स ही होते हैं और जो जैसे हमारी जैसे कहेंगे मदर से सीखने को, तो जो एक तरीके का जो जुझारूपन है या जो मतलब कि कठिन चुनौतियों को करने का है वो हमारी मदर से आया है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
क्योंकि जब मैं छोटा ही था तो बहुत सारी बार क्या होता है, जैसे मैं किसी रेस में गोल्ड मेडल जीता तो बहुत सी बार क्या होता है, जैसे बच्चे माँ बाप बोलते हैं बेटा वेरी गुड, हमारी मदर बोलती थी कि बेटा तू एक जीत क्या, मैं तो पाँच जीतती थी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो एक तरीके से जो स्ट्रगल है, जो एक वो है, वो शुरू से ही मदर से सीखा है।
हुँ। हुँ, हुँ।
पापा से सीखा है, क्या कहते हैं, अच्छा इंसान कैसे बना बनना चाहिए आदमी को, कि हमने शुरू से देखा कि कभी किसी के साथ गलत नहीं किया, गलत सोच नहीं रखी, और तो यही एक दो चीज़ें होती हैं जो हमारी लाइफ को आगे गवर्न करती हैं।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
मेहनत हो गई तो मेहनत की वजह से जो मदर से मिली उसकी वजह से ट्वेल्थ करी, अच्छे मार्क्स से करी, ट्वेल्थ के बाद एमबीबीएस किया, एमडी किया, यूपीएससी, वो चीज़ें मदर से हुई।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और फादर से हुआ क्या कहते हैं कि अच्छा इंसान कैसा होता है, वो चीज़ सीखी।
हुँ, हुँ।
तो जो भी कठिनाइयाँ आई हैं, छोटी बड़ी आई हैं, तो वो इस सीख से हमेशा निकलती रही हैं हमारी।
हुँ, हुँ। यानी आपके जो पेरेंट्स हैं उनका बहुत अच्छा रोल रहा आपको सिखलाई में या आपको आगे बढ़ाने में। तो आपकी क्या-क्या छोटी-छोटी हॉबीज़ हैं जैसे बुक्स पढ़ना या कुछ?
देखिए, हॉबीज़ का भी ये है कि जब शुरू में था मुझे क्रिकेट देखना बहुत पसंद था और खेलना भी।
हम्म, हम्म।
तो जितने भी जैसे न्यूजीलैंड में उस समय मैच होते थे वो रात को दो बजे शुरू होते थे, ऑस्ट्रेलिया में पाँच बजे शुरू होते थे।
हम्म, हम्म।
और एक टाइम पे मेरे जीवन का वो था कि कभी मुझे जो बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच है ऑस्ट्रेलिया में देखने को, मतलब सबसे बड़ी विश जो होती है आदमी की, तो वो बचपन एक चीज़ था।
हम्म, हम्म।
तो उस समय हॉबी क्रिकेट की थी।
हम्म, हम्म।
बीच में टाइम आया क्रिकेट से बिल्कुल ही हट गया। अब मुझे बुक्स पढ़ने का शौक़ है, जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं उनको समझने का शौक़ है, लोगों से मुझे बात करना अच्छा लगता है, जो सोसाइटी में जो चीज़ें हैं उनको समझने का मेरा प्रयास रहता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो अब इस तरफ ज़्यादा मैं देखता हूँ और म्यूज़िक सुन लेता हूँ। गाने का शौक़ नहीं है, पर दोस्तों से मिलना अच्छा लगता है, बात करना अच्छा लगता है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बहुत ही अच्छा आ, कहा आपने। और इसके पश्चात हम आपकी आपसे बात करेंगे आपकी उपलब्धियों को लेके। जैसे कि आ, आपने बड़ी ही निडरता, सहजता और जज्बे के साथ आपने भिंड में पद स्थापना के दौरान सिंहस्थ मेले उज्जैन में रामघाट क्षेत्र और महाकाल मंदिर क्षेत्र का प्रभार आप पर सौंपा गया और उस उस व्यवस्था को आपने बहुत अच्छा वहाँ प्रबंधन किया और सिंहस्थ मेले का सफल आयोजन कराया। इसके पीछे मैं जानना चाहूँगी कि किस तरह का आपका कार्य रहा और क्या योगदान रहा?
देखिए, मेरा जो एडिशनल एसपी टाइम है वो उज्जैन में रहा था, तो वहाँ पे करीब मैं ग्यारह महीने रहा था एडिशनल एसपी सिटी।
हम्म, हम्म।
तो उस समय जो वहाँ पे जितने भी लोग थे, जनता थी, अपराध पे अच्छा नियंत्रण था और जितने वरिष्ठ अधिकारी थे उनके मार्गदर्शन में एक अच्छा कार्य किया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो जो फर्स्ट हमारा प्रमोशन होता है एज जिसमें हम कहते हैं कमांडेंट ऑब्लिक एसपी, तो मेरा भिंड हुआ था।
हम्म, हम्म।
तो उस समय सिंहस्थ जो मेला हुआ, तो क्योंकि मैं वहाँ पे रह चुका था पहले, तो हमारे बैच के सभी लोगों को बुलाया था और जो पूरा जो महाकाल जो एरिया है, टेंपल है, जितने रामघाट है, उसकी जिम्मेदारी, वो एक मैं कहूँगा कि बहुत ही चैलेंजिंग ड्यूटी थी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
करीब करीब हम दो महीने उज्जैन ही रुके और कोई ऐसा दिन नहीं गया जिस दिन चौदह घंटे से कम, पंद्रह घंटे से कम हमने काम किया।
हम्म, हम्म, हम्म।
सबसे बड़ा चैलेंज उसमें यह भी था कि गर्मी, उस समय उज्जैन में काफ़ी गर्मी थी, टेम्परेचर फोर्टी टू फोर्टी थ्री था।
हम्म। हम्म,
तो उस समय एज अधिकारी आप ये नहीं कर सकते कि मैं खुद अंदर बैठ जाऊं तो मेरे अधीनस्थ काम करेंगे, तो आपको फील्ड पे रह के ही काम करना पड़ता है।
हम्म। हम्म,
मेन है कि तीन तो शाही स्नान होते हैं, पर उससे पहले भी भीड़ होती है और शाही स्नान जो होते हैं उसमें इतनी भीड़ हो जाती है कि कभी-कभी आदमी को एक समय लगता है कि इसको कैसे कंट्रोल या रेगुलेट करेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म,
तो वो मुझे लगता है कि मध्य प्रदेश कहेंगे या पूरे भारत की जो क्राउड मैनेजमेंट में एक बहुत बड़ा आदमी को सीखने के लिए एक जगह है, तो उसकी पूरी व्यवस्था हमने देखी।
हम्म,
और वहाँ पे जो उस समय पुलिस अधीक्षक थे मनोहर वर्मा साहब थे, तो उनके निर्देशन में बहुत ही अच्छा काम हुआ।
हम्म, हम्म।
एक भी कोई ऐसी घटना नहीं घटी, नहीं तो ऐसे में आपने सुना होगा स्टैम्पीड हो जाता है, कभी कोई वृद्धा के साथ कोई घटना घट जाती है, बच्चों के साथ हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो जो पूरा सिस्टम था वहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से संचालित था और उसके लिए काफ़ी एक हम लोगों को एप्रिसिएशन भी मिला था।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। और इसके बाद में ये है कि वहाँ पर जैसे आपने सफल आयोजन कराया गया वहाँ, और कुछ मतलब ऐसा आपको कुछ वहाँ कुछ खास लगा कि और सीखा हो आपने कुछ?
नहीं देखिए, सीखने तो पुलिस में जैसे कहते हैं आदमी रोज़ सीखता है, तो क्योंकि शुरू में ऐसा लगता था कि हम पाँच छः घंटे काम कर लेंगे तो हमारे अधीनस्थ हैं वो आराम से काम करते रहेंगे।
हम्म हम्म। हम्म
तो सबसे पहले तो ये सीखा कि ऐसी ड्यूटी जिसमें क्योंकि जो ऑफिसर होती है उसकी कोई शिफ्ट नहीं होती, हमारे जो अधीनस्थ होते हैं उनकी तो आठ आठ घंटे की शिफ्ट हो जाती है, पर ऑफिसर तो एक ही की जिम्मेदारी है चौबीस घंटे देखना।
हम्म हम्म
तो ये देखा कि सबसे पहले सीखा कि आप नीचे वाले पे भरोसा कर सकते हैं पर उनको एक सुपरविजन भी चाहिए, क्योंकि आपने थोड़ी भी लापरवाही करी या नीचे को लगा कि अब साहब अब नहीं आएंगे तो जो जगह वो भी थोड़ा सा शिथिल हो जाते थे, क्योंकि टेम्परेचर बहुत था, गर्मी बहुत थी और लोग परेशान हो गए थे एक एक महीना लगातार इस तरह की ड्यूटी करके।
हम्म हम्म हम्म
उसके अलावा फिर ये भी देखा कि जो भीड़ होती है, जैसे भीड़ के बारे में कभी-कभी ये होता है कि लोग बड़े रिजिड हो जाते हैं, इस रास्ते से भीड़ को नहीं जाने देना।
हम्म। हम्म
तो ये समझा है कि भीड़ जो होती है एक पानी के बहाव की तरह होती है, अगर वो जा रही है तो सबसे अच्छा तरीका है उसे उस रास्ते से निकलने दो, उसका एग्जिट प्लान करो और हर चीज़ का एक कंटिजेंसी या इमरजेंसी प्लान होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब तैयारियां करी और इन्हीं की वजह से काफ़ी एक सफल आयोजन रहा वहाँ पे।
बिल्कुल, बहुत ही उचित आपने जवाब दिया। इसके बाद पुलिस अधीक्षक के पद पर पहली बार पद पद स्थापना पुलिस अधीक्षक जिला बालाघाट के पद पर की गई और इस पर आपका क्या विचार है, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
मेरी फर्स्ट पोस्टिंग एसपी बालाघाट हुई।
हम्म।
बालाघाट को एमपी में, मध्य प्रदेश में अगर पहले तीन या चार चैलेंजिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो उसमें एक मुरैना आ जाएगा, भिंड आ जाएगा, बालाघाट, जो मानते हैं कि पुलिसिंग के चैलेंज है।
हम्म हम्म
और उस समय नक्सल गतिविधियां भी थोड़ी बहुत वहाँ पे हर समय चलती रहती हैं, तो वो जिम्मेदारी मिली थी मुझे वहाँ पे।
हम्म
तो वहाँ पे जो हम लोगों का मेन टास्क था कि जो जितना भी जैसे नक्सल जो समस्या है, एक तो चीज़ हो जाती है लॉ एंड ऑर्डर और एक उसका सोशल बैकग्राउंड हो जाता है कि लोगों के साथ जो नाइंसाफ़ी या कुछ हो रहा है या किस वजह से जुड़ रहे हैं लोग या सपोर्ट करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो पुलिस का वहाँ पे एक बड़ा पॉजिटिव रोल भी है। तो ऐसी चीज़ में पुलिस हमेशा वहाँ के लोगों से संपर्क बना के रखती है, कोशिश करती है कि कोई ऐसी कंडीशन ना बने जिससे लोग उस तरफ डाइवर्ट हों और उन्हीं लोगों से हमको सूचनाएं मिलती हैं इनके बारे में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा छोटा टेन्योर रहा बालाघाट में, पर काफ़ी मैं संतुष्ट हूँ जितना टाइम भी रहा मैं वहाँ पे।
हम्म। बहुत उचित उचित जवाब दिया आपने। और आशीष जी, इसके बाद मैं जानना चाहूँगी, जैसे कि आप जब भी समाज में क्राइम देखते हैं तो क्या जहन में आता है?
देखिए, क्राइम जो है, क्राइम का दो अगर डेफिनेशन देखें, दो तीन चीज़ें हैं वहाँ पे क्राइम को लेके।
हम्म हम्म हम्म।
एक तो हर क्राइम का बैकग्राउंड जो है वो सोशल फैक्टर्स हैं कि आप उसमें गरीबी मान लीजिए, अनएम्प्लॉयमेंट मान लीजिए, और कभी-कभी एक हो जाता है कि पैसे की एक ललक, दो तरह के उसमें हो गए।
हम्म हम्म।
अब इसमें जैसे हमने देखा कि इसको पुलिस का, क्योंकि जो परिस्थितियां हैं वो पुलिस के हाथ में नहीं है कि गरीबी देना, एम्प्लॉयमेंट देना, गरीबी कम करना, शैक्षिकता बढ़ाना, तो ये सब एक कम्युनिटी पुलिसिंग जो आजकल नई ब्रांच चल रही है उसके तहत हम लोग देखते हैं।
हम्म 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 हम्म।
अब पर जब एक बार घटना घट जाती है तो उसको रेगुलेट करना वो पुलिस के लिए टास्क होता है, चैलेंजिंग टास्क होता है।
हम्म।
तो उसमें पुलिस का रोल रहता है। और कई बार ऐसा होता है कि जो क्रिमिनल्स होते हैं।